Hey everyone, this is Madhu और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अपनी आगे की मीनिंग। तो देखिए थर्टी तक मीनिंग हो गई थी हमारी कंप्लीट, अक्लेम मतलब प्रशंसा करना। उसके बाद देखिए हम लोग थर्टी वन से आज स्टार्ट कर रहे हैं। तो थर्टी वन इसका मतलब होता है, देखिए यहाँ पे लिखा है एक्लोड, एक्लोड, ठीक है। तो इसका मतलब होता है पुरस्कार या फिर अवार्ड ऑफ मेरिट, मतलब आपको अवार्ड मिलेगा क्यों, आपकी योग्यता के लिए, ठीक है। तो देखिए एक्ले एकोलेट को हम लोग कैसे याद करेंगे, तो देखिए इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर सकते हैं, एकोलेट को हम लोग अकल से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है, अकल, ठीक है। तो देखिए जिसके पास जितनी अकल होती है, जितनी ज़्यादा बुद्धि होती है ना, वो उतनी क्या करता है, उतनी उसके पास ज़्यादा योग्यता होती है, उतनी मेरिट्स वो हासिल करता है, ठीक है, उतनी ज़्यादा वो योग्य होता है, ठीक है। और जो जितना ज़्यादा योग्य होता है उसको क्या किया जाता है, उतना ही ज़्यादा पुरस्कार दिया जाता है, पुरस्कृत किया जाता है, ठीक है। तो एक्लोड, एकोलेट, एकोलेट का मतलब होता है पुरस्कार, ठीक है, एकोलेट मतलब पुरस्कार, ओके, याद हो गया होगा आपको। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए नेक्स्ट मीनिंग है हमारा अकम अकम्प्लिस, ठीक है। अब देखिए अकम्प्लिस को हम लोग कैसे याद करेंगे, इसका मतलब होता है गुनाहों का साथी, पार्टनर इन क्राइम, ऐसा पार्टनर जो आपका क्राइम में जो साथ दे, ठीक है। तो देखिए अकम्प्लिस, अकम्प्लिस, अकम्प्लिस को कैसे याद करेंगे, तो इसको हम लोग ऐसे थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक कर सकते हैं, ठीक है, कम कर सकते हैं, और पल, पलिश को हम लोग पुलिस कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि कोई आ, पुलिस है, ठीक है, उसका एक अपना गैंग है, ठीक है, मतलब बहुत सारे पुलिस वाले हैं, वो क्या करते हैं, अपना अपना काम करते हैं, लेकिन एक पुलिस वाला वो कभी टाइम से नहीं आता है, कभी उन लोगों के साथ नहीं बैठता है ना। तो लोगों ने क्या किया कि ये जो है, ये क्या कर रहा है, ये जो एक कम रहता है हमेशा हमारी टीम में, तो ये क्या कर रहा है, ये शायद उनसे मिला हुआ है, क्रिमिनल से मिला मिला हुआ है, ठीक है। तो वो जो एक कम पुलिस, जो एक कम पुलिस है वो क्या करता है, गुनाहों का साथी है, ठीक है। एक कम पुलिस मतलब वो गुनाहों का साथी, इस टाइप से हम लोग इसे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है यहाँ पे एकॉर्ड। एकॉर्ड मतलब होता है सामंजस्य, सामंजस्य का मतलब होता है सहमति, ठीक है। क्या होता है इसका मतलब, सहमति होता है। तो देखिए इसका होता है do something to complete agreement. तो एकॉर्ड, एकॉर्ड मतलब होता है सहमति। तो ये आप लोगों को ऐसे याद हो जाएगा एकॉर्ड, ठीक है। तो एकॉर्ड मतलब सहमति। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे है एक्यूज्ड। एक्यूज्ड मतलब होता है आरोपी, इसका मतलब होता है one who is under trial in a court, ठीक है। तो अक्यूज्ड मतलब क्या होता है, आरोपी। तो इसको देखिए हम लोग कैसे याद करेंगे, एक, ठीक है, ऐसे याद करेंगे एक, और इसको जो एक्यूज्ड है इसको हम लोग याद रिलेट करेंगे एब्यूज से, ठीक है, एब्यूज्ड। तो एब्यूज्ड मतलब पता है ना सबको क्या होता है, गाली देना, ठीक है। तो एक ऐसा आदमी, एक ऐसा ऐसा आदमी या फिर ऐसा एक लोग जो क्या करता है, सबको गाली देता है, एक्यूड, एक्यूज्ड मतलब एक, एब्यूज्ड मतलब एक क्या करता है आदमी, गाली देता है। जो गाली देता है लोगों को, गलत गलत बात कहता है, वो क्या होता है, सबकी नज़रों में आरोपी बन जाता है, ठीक है। तो एक्यूज को हम ऐसे याद करेंगे एब्यूज, ठीक है।
एक अब्यूज्ड, ठीक है। वो क्या करता है, गाली सबको देता है, इसलिए वो क्या है, सबके नज़रों में आरोपी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्यूज्ड का आरोपी, ओके, तो ऐसे याद हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे है एक्मी। तो एक्मी, एक्मी का मतलब होता है शिखर, यानी कि पीक, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, तो इसको ऐसे याद करेंगे, देखिए यहाँ पे टू पार्ट्स अपना अलग अलग दिख ही रहे हैं। यहाँ पे मी मतलब मैं, और यहाँ पे क्या है एक, इसको हम पढ़ेंगे एसी, ठीक है। अच्छा देखिए जो एसी होता है वो क्या होता है, नॉर्मल लोग तो अपने घर में नहीं लगवा सकते हैं ना, तो जो बहुत ज़्यादा अमीर लोग होते हैं जिनके पास ज़्यादा पैसे होते हैं वो क्या कर लेते हैं, वो एसी लगवा लेते हैं, ठीक है। और एसी लगवाने के बाद वो क्या समझते हैं कि भाई हम अब शिखर पे बैठे हैं, ठीक है, हमारा मुकाबला कोई नहीं कर सकता क्योंकि हमारे घर में क्या लगा है, एसी लगा है, मतलब उनको थोड़ा सा घमंड आ जाता है, ठीक है। तो एसी में एक्मी, एक्मी मतलब शिखर पे बैठे हैं, एसी लगवा के क्या समझते हैं लोग कि हम शिखर पे बैठे हैं, ठीक है। तो एक्मी मतलब शिखर। उसके बाद देखिए क्या है, एक्यूट। एक्यूट मतलब होता है बरी करना। अब इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करें तो क्वाइट मतलब होता है छोड़ देना, त्याग देना, इस टाइप से, ठीक है। और एक, एक और यहाँ पे ए और उसके अगर सी से देखें हम कोर्ट से करें तो यहाँ पे हो जाएगा कि एक ऐसा इंसान वो क्या, आ, क्या किया, तो उसको जो है, आ, जो है क्या किया, इसमें देखिए यहाँ पे लिखा है declare to be not guilty. उसको कोर्ट ने क्या किया, कोर्ट ने कहा कि हाँ ये गिल्टी नहीं है, उसको जो अपराधी घोषित नहीं किया, ठीक है, उसको निर्दोष घोषित कर दिया और क्या कर दिया, बरी कर दिया, ठीक है। तो एक्यूट ऐसे याद करेंगे, क्वाइट मत जो क्वाइट मतलब क्या होता है, त्याग देना, तो क्या किया उसको एक इंसान को कोर्ट ने क्या कर दिया, त्याग दिया, ठीक है, बरी कर दिया कि आप यहाँ से जा सकते हैं, अब आपके ऊपर कोई भी जो आरोप था वो सिद्ध नहीं हुआ है, ठीक है। तो एक्यूट मतलब क्या होता है कि बरी करना, ठीक है। उसके बाद देखिए अडेप्ट, तो अडेप्ट का मतलब होता है अनुकूल करना, to change to suit different environment, मतलब अगर आप कहीं जो जैसा वातावरण होगा ना, जैसा वातावरण चेंज होता है उसके अनुसार अपने आप को ढालना कहलाता है, अनुकूलन कहलाता है, एडेप्टेशन पढ़ा होगा ना आप लोगों ने। उसके बाद देखिए एडेप्ट, एडेप्ट मतलब होता है निपुण, निपुण मतलब क्या होता है, प्रोफिशिएंट, ठीक है। प्रोफिशिएंट मतलब होता है अपने किसी काम में बहुत तेज होना, ठीक है। तो अब देखो इसको, ये तो मीनिंग में ही छिपा है इसका मतलब, यहाँ पे देखिए आ को अलग करिए, डेप्ट, डेप्ट मतलब होता है गहराई, ठीक है। तो जो जिस काम के लिए जितनी गहराई में जाता है उतना उस काम में निपुण हो जाता है, ठीक है। जैसे इंग्लिश देखिए, अगर इंग्लिश आपको सीखना है तो इंग्लिश में एकदम गहराई में जाना पड़ेगा, मतलब छोटी छोटी चीज़ें, बारीक से बारीक चीज़ें आपको सीखनी पड़ेंगी, ठीक है। जो आपको आता है वो भी आपको फिर से पढ़ना पड़ेगा, शायद कोई नई चीज़ आपको मिल जाए, ठीक है। तो जितना आप उसमें गहराई में जाएंगे उतना ही ज़्यादा क्या हो जाएंगे, आप निपुण हो जाएंगे, ठीक है। तो अडेप्ट मतलब क्या होता है, निपुण होना।
उसके बाद देखिए हमारा नेक्स्ट मीनिंग है एडोल्सियन। तो एडोल्सियंट, अगर आपने टीचिंग एग्जाम की कभी तैयारी करी होगी तो देखिए उसमें होता है एडोल्सियंस एज, ठीक है, जैसे कि इन्फेंसी एज, चाइल्डहुड, मतलब तो एडोल्सियंस मतलब होता है किशोरा अवस्था, ठीक है। तो एडोल्सियंट मतलब होता है किशोर, ठीक है, one who is growing into an adult, जो एडल्ट की तरफ ग्रो होता है, ठीक है, अपने किशोर, किशोरावस्था जो युवा, युवा बनने के लिए क्या करता है, ग्रो करता है, युवा बनने की तरफ ग्रो होता है, उसे हम बोलते हैं किशोर, ठीक है। तो ये आपको ऐसे याद हो जाएगा, एडोल्सियंट मतलब क्या होता है, किशोर होता है। अगर आपने जो है कभी टीचिंग एग्जाम की तैयारी करी होगी तो उसमें तो बहुत पढ़ा होगा, ये वर्ड तो बार ही बार आता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड देखिए, ये भी इसी के जैसा है कि एडल्ट्रेशन। एडल्ट्रेशन तो इसका मतलब होता है मिलावट करना या फिर मिक्सिंग सम अनडिजायर्ड कमोडिटी, ठीक है। तो इसमें है कि अगर मिलावट, इसको हम ऐसे याद करेंगे, टू पार्ट्स में डिवाइड करके याद करेंगे कि एक हो गया एडल्ट और एक हो गया राशन, ठीक है। तो अगर कोई मिलावट करता है ना तो कोई बड़ा ही इंसान करेगा, क्योंकि बच्चों को बोलते हैं ना बच्चे भगवान का रूप होते हैं, वो कभी जो है किसी के साथ कुछ गलत नहीं करते हैं ना, कभी झूठ भी नहीं बोलते हैं। तो एडल्ट देखो ऐसे है कि कोई एडल्ट है दुकान पे बैठा है, राशन की दुकान पे, वो क्या करता है, वो मिलावट करता है, क्योंकि बच्चे नहीं मिलावट करते हैं ना, तो एडल्ट क्या करता है, राशन की दुकान पे मिलावट करता है, तो हो जाएगा अड-, अडल्ट्रेशन मतलब मिलावट करना, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये फोर्टी तक मीनिंग याद हो गई होंगी। तो आज के लिए इतना ही, आगे की मीनिंग्स हम लोग कल याद करेंगे। तब तक के लिए thank you, और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए।